फेरो कोई ज़रूरत नहीं पुलिस को मेरे दर्वाजे पर बुलाने की बगर बड़े भई यह दवी मैं अभी तक मारा नहीं हूँ घर की छोटी मोटी उल्जने मैं खुद सुल जा सकता हूँ के सब्सक्राइब करा हूँ कि यह पूंछ रहा हूं कि बाकी के रुप आपने सब्सक्राइब कर दो क्रिष्णा से देखो क्रिष्णा गलती हर इंसान से होती है तुम मुझे सही सही बता दो कि गहने तुमने कहां बेचे मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा कि अब कहने के लिए बाकी ही क्या है साब जी एक छोटा सा सवाल पूठके आपने बहुत कुछ कहनी है कि आगे बागे बढ़ा बात आगे बढ़ चुकिए अब तो पुलिस को भी बुलाई है वह जो में कुछते की तरह मार मार के हम से पूछेगी ना हम तो हम तब ही बताएंगे कि हम एने का बेजकर आए साब जी मत कहो मुझे साब जी इसी साब जी की इज़त आज तुमने मिट्टी में मिला दी क्या कुछ नहीं किया था मैंने तुमारे लिए उसका मुझे तुमने ये बतला दिया बढ़े बढ़े वह जाओ जोती जिस दिन मेरी फैक्टरी जलकर राख हो गई थी और मैं बरबाद हो गया था मुझे उतना दुख नहीं हुआ था क्रिश्णा जितना आज हुआ जब तुमने इस घर में चोरी किया है साब जी बच्पन में जब हमारे माबाप मर गए थे ना होरम अनात हो गए थे ना तब हमें इतना दुख नहीं हुआ था कितना दुख हमें आज हुआ है कि आप ने चोर कहा साबची आप ने चोर कैसे कहा साबची और ज्यादा सफाई देने की जरूत नहीं है दूरोचा मेरी नजरों से दूरोचा निकल जा इस घर से अरे इस घर से क्या इस गाव को ही छोड़कर चले जाएंगे हरे मुझ जनात का क्या है काट लेंगे अपनी जिंदगी कहीं भी इतने साल इस घर में बेफिक्री से ये समझ कर काट लिये किसाप जी का हात और हमारे सरपो हमको क्या है पर्वा किसी बात की मगर नहींगे हम जआनगा है कि इस दुनिए में अनात का कोई निय नहीं होता हम जा रहे हैं साब जी और इस घर में कभी नहीं हैbelt अभी निकल जा तुमारा इस घर की देलीज में कड़म धी तो मेरा मरा हुआ मूँ देगेगा तू आरे नाए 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 मुझ नौकर के लिए अपने दिल को दुख देने की जरूत नहीं मैं कदम मिने रखूंगा यहाँ पर